शिवसेना तो सबसे ज़ादा भूगी है किस तरह से भारी बहुमत से चुनी हुई जनता द्वारा चुनी सरकार को इन्होंने गलत तरीके से CBI से, ED से, पैसे से इनके MLA को तोड़के इनकी सरकार गिरा दी तो अब इनकी तीन तरीके हैं BJP के तीन तरीकों से यह अगर कोई BJP की सरकार नहीं बनाएगा, किसी राज्य में नहीं बनेगी तो या तो वो MLA खरीद के उसकी सरकार गिरा देंगे या MLA, CBI और ED का डर दिखा के MLA तोड़के उनकी सरकार गिरा देंगे और या फिर ओरडिनेंस लाके उनकी सारी शक्तियां चीन लेंगे दिली में यही हुआ इनों ने ओपरेशन लोटस किया दो तीन बार ओपरेशन लोटस किया हमारे MLA खरीदने की तोड़ने की कोशिश की हमारा एक भी MLA नहीं भी का जब इनोंने देखा कि इनकी सरकार तूटनी रही इनकी सरकार गिरनी रही तो अभी ओरडिनेंस लाके इन लोगों ने हमारी सारी शक्तियां चीन ली तो इन लोगों को बहुत ज़ादा एहंकार हो गया है और जब किसी आदमी को बहुत एहंकार हो जाता है तो बहुत स्वार्थी हो जाता है वो आदमी ऐसा व्यक्ति देश नहीं चला सकता जो इतने एहंकार और इतने स्वार्थ के अंदर जीता है वो फिर देश के बारे में नहीं सोचता वो कि बल ये ओर्डिनेंस क्या है ये ओर्डिनेंस ये है कि सुप्रीम कोट की हिम्मत कैसे हो गई हमारे खिलाफ आदेश देने की हम देखते हैं तो ये एहंकार का नतीजा है एहंकार के अंदर जब आदमी आ जाता है तो फिर कुछ नहीं बचता है तो मैं बहुत-बहुत शुक्रिया आदा करता हूँ शेफ सेना का उद्धव जी का कि उन्होंने दिल्ली के लोगों का अज साथ दिया ये लड़ाई दिल्ली की नहीं है ये लड़ाई पूरे देश के अंदर समविधान की है, जनतंतर की है फेडरलिजम की है जिस तरह से सारी देश के अंदर सरकारों को परिशान किया जा रहा है सीबिया और इडी का डर दिखा के सरकारें तोड़ी जा रही है गवर्नर्स के जरीए आपको जानके ताज्यूब होगा पंजाब के अंदर